मेरा बहन ही लेके गया दीदी।
क्या नाम है बहन का?
मरियम तिर्की। मतलब वो बोल रहा था ना कि हम यहाँ पढ़ाएंगे बोल के, तो वो हम दिल्ली लेके पहुँचा दिए।
हम्म।
उसके बाद तो कहाँ पढ़ाएगा वो, कहाँ गया कहाँ नहीं वो नहीं पता।
कितना उम्र रहा होगा आपकी बेटी का उस वक्त?
बारह तेरह साल का था।
बारह तेरह साल, इतना छोटी उम्र में।
हाँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News Aapka. फिलहाल मैं सिमडेगा जिला के कोलेबिरा थाना क्षेत्र अंतर्गत कोम्बाकेरा गिदिया टोली में पहुंचा हूं, जहां की एक नाबालिग लड़की को बहला फुसलाकर दिल्ली लिया गया था उसके फुआ के द्वारा, और वो फिलहाल दो हज़ार पाँच से दिल्ली जाने के बाद जो है बातचीत नहीं हो पा रही है और वो अभी लापता है। तो उसके परिवार वालों से मैं बातचीत करता हूं और जानता हूं पूरे मामले को कि आखिर कैसे, किन परिस्थितियों में उसे दिल्ली जाना पड़ा और क्या कुछ पूरा मामला है। क्या नाम है?
मेरा कुलदीप तिर्की, कोम्बा केरा गिदिया टोली।
हम्म? गांव? अच्छा, क्या मामला है, कौन लेकर गया इसके दिल्ली?
इस मेरा बहन ही लेके गया दीदी।
क्या नाम है बहन का?
मरियम तिर्की।
अच्छा, कब?
दो हज़ार पाँच में।
अच्छा, तो क्या कारण रहा कि आप उसे इस तरह से दिल्ली जाने के लिए दिए?
मतलब वो बोल रहा था ना कि हम यहाँ पढ़ाएंगे बोल के, तो वो हम दिल्ली लेके पहुँचा दिए।
हम्म।
उसके बाद तो कहाँ पढ़ाएगा वो, कहाँ गया कहाँ नहीं वो नहीं पता।
कितना उम्र रहा होगा आपकी बेटी का उस वक्त?
बारह तेरह साल का था।
बारह तेरह साल, इतना छोटी उम्र में, जिसमें आवेदन के हिसाब से आप उसे दिल्ली भी छोड़ने गए थे।
हाँ। हाँ, हम ही गए थे छोड़ने के लिए।
तो अपनी बेटी को आप खुद से आप दिल्ली छोड़ने के लिए गए, एक बार भी नहीं सोचे कि क्या हो सकता है, अभी काम करने लायक नहीं है?
नहीं तो नहीं, वो बात नहीं, काम मतलब करने के वाला चक्कर में नहीं तो पढ़ाएंगे, पढ़ाई पढ़ाई करवाएंगे बोल के।
पढ़ाई पढ़ाई वो ये नहीं बोली कि हम काम करवाएंगे, बस बोली कि पढ़ाई लिखाई करवाएंगे।
हाँ वही बोला, तब हम पहुँचाए।
तो आ, तो पहुंचाए।
हाँ।
तो दिल्ली जाने के बाद वो आप जो है वापस आ गए। उसके बाद कभी बातचीत हुआ फ़ोन कॉल में?
पहले हो रहा था समय कि मतलब स्कूल डाला कि नहीं डाला, बोल रहे कि हम डालेंगे अभी थोड़ा भाषा वाषा सीख लेगा, तब उसके बाद वो काम पे लगा दिया।
हम्म। फ़ोन कॉल में बात होता था बेटी से?
उस समय फ़ोन नहीं था।
फ़ोन भी नहीं था उस समय, आधार कार्ड भी नहीं बना था।
नहीं।
आपको बता दूं कि अनिमा तिर्की की जो एक छोटी बहन है वो अभी फ़िलहाल दिल्ली में काम कर रही है और उसी के द्वारा हमें ये जानकारी दी गई कि उसकी बड़ी दीदी दो हज़ार पाँच के जो है कुछ सालों बाद वो लापता हो गई है। तो अभी जैसे कि आपकी छोटी बेटी गई है, उससे तो आप लगातार संपर्क में है, कहाँ पे है क्या नहीं है जानकारी है, सब पता है।
हाँ सब हाँ सब पता है। हाँ।
तो वो जैसे बता रही थी कि उसके साथ भी बातचीत हो रहा था और पता था, तो उस वक्त आप ये नहीं बोलते थे कि जब काम पे आपको पता चल गया कि वो लग चुकी है तो उसको आप लोग निकालने के लिए क्या कोशिश किए?
हम एक बार गए थे तो उससे मिला भी नहीं किया।
हम्म।
कि मेरे वही मेरा दीदी मरियम बोला कि काम कर रहे अभी मिलने नहीं देगा और मेरा छुट्टी नहीं है, समय नहीं है।
कौन नहीं मिलाया? अच्छा अच्छा।
तो हम एक हफ्ता वहाँ रुके, उसके बाद चल आए। क्या कि बच्चा लोग भी छोटा छोटा था ना घर में, इसलिए हम चल आए घर।
हम्म। मतलब आप दिल्ली भी गए ढूंढने और मरियम भेंट भी नहीं करवाई?
नहीं।
कोई एड्रेस दिए कहाँ पे थी वो?
नहीं दिया है खबर, नहीं दिया।
एक बार नहीं दिया। तो आपका इतना खास दीदी रही है तो क्या कारण है? उसके बाल बच्चे शादीशुदा कुछ उसका मरियम का
बच्चा उच्चा नहीं है,
शादी हुआ है?
शादी भी नहीं हुआ है।
अच्छा, कितना उम्र होगा लगभग उसका?
इसका होगा लगभग साठ से तो ज़्यादा ही होगा।
अच्छा, तभी ऑफ कैमरा ये भी बता रहे थे कि और एक कोई है जिसको वो लेकर गई थी, क्या नाम था उसका?
हाँ। किरण,
कौन सा गांव?
ये बगल वाला कोंबा केरा बस्ती,
अच्छा, तो उसके परिवार वाले उससे नहीं ढूंढ रहे हैं क्या?
उसका परिवार ही नहीं है। मतलब माँ बाप से था ना, नहीं है।
हम्म, नहीं है। तो ये कब लेकर गए उसको? जैसे किरण को हो गया, फिर आपकी जो बेटी अनिमा को, एक साथ या फिर अलग अलग समय?
अलग अलग लेके गया था, अलग अलग लेके गया था, दोनों गुम है।
अलग अलग। और अभी दोनों गुम हैं। अच्छा, तो ये जो फोटो आप जैसे दिखा रहे थे वो फोटो कैसे मिला?
और फोटो कोई दूसरा दिया था तो माली ला के दिया था, मालिक अलग।
क्योंकि जब गई होगी उस समय तो उसका उम्र काफ़ी छोटा था, लेकिन जो फोटो में दिखाई दे रहा है उसमें तो उम्र बड़ी लग रही है।
हाँ।
वो कहाँ का फोटो है, आपको कुछ जानकारी?
उस जानकारी नहीं, दिल्ली से आया था, फोटो तो लेके लाया था।
अच्छा, दिल्ली से ही।
हाँ।
तो इसको लेकर आप क्या है, थाने वगैरह में आप कोई कंप्लेंट दिए हैं या नहीं दिए अभी तक?
थाना में तो नहीं दिए हैं, नहीं दिए थे, लेकिन मतलब कारण नहीं बोल रहा था कि काम करा लेकर आएंगे, ऐसे झूठ बोलते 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 मतलब समय पार कर दिया ना।
क्या कारण है?
उसके बाद मेरा इधर माँ बाप तो डेथ हो गया, उसके बाद फिर इधर मेरा बच्चा दो गो, उसमें मतलब हम मतलब दिमाग ही मेरा काम नहीं किया।
हम्म। अच्छा, कौन आपको ऐसा बोला कि आ, मतलब मतलब आप सोच रहे थे कि परिवार का मैटर है, आगे इसको नहीं बढ़ाते हैं, ये सोच ये सोच के।
हाँ वही हाँ हाँ यही सोच के नहीं बढ़ा रहे थे।
तो जो लेकर गई थी मरियम, वो अभी गांव आती है या नहीं आती है?
गांव आता है मतलब चार साल पाँच साल में एक बार, एक बार तो हम लोग सब आने समय लेते आएगा बोल के हम लोग मतलब कुछ नहीं करते थे इसका।
चार पाँच साल में एक बार। तो अभी कोई संपर्क है मरियम से, बातचीत होता है कुछ?
नहीं, बिल्कुल नहीं होता है बात उत,
कितने साल से नहीं है रहा बात?
बहुत ही दिन हो गया।
अच्छा,
इसका बारे मतलब बात निकल जाता है ना तो लड़ाई शुरू कर देता है, तो उसे क्या बात करेंगे।
हाँ। क्या बोल के लड़ाई करती है जबकि उसका गलती है, वो काम पे लगवाई है?
हाँ, मेरा घर मेरा बाप का ज़मीन है, घर खाली करो तो भागो यहाँ से, यही जब बोलता था तो इसलिए हम जेसीबी ला के घरों को धंसा दिए।
किसका घर?
मेरा वाला के ही ये बगल में ही था, धंसाए
अच्छा अच्छा, मतलब मेन कारण लड़ाई भी हो रहा है लेकिन भी जवाब नहीं दे रही है।
नहीं।
हमने इस पूरे मामले को लेकर उसकी जो छोटी बहन है मलिका तिर्की, उससे बातचीत की तो उसने बताया कि रमेश कुमार या यादव करके एक व्यक्ति है, वो एजेंसी के थ्रू काम लगाता है। फ़िलहाल उस एजेंसी का एड्रेस हमें नहीं मिल पाई है, मगर उसकी छोटी बहन ने बताया हमें कि जहाँ पर वो पहले काम करती थी वहाँ से वो अलग जगह पर चली गई और काफ़ी जो है ज़्यादा वो निराश थी, हताश थी और उसके पास पहनने के लिए भी कपड़े नहीं थे। और जब वो छोटी बहन के साथ संपर्क में थी, फ़ोन कॉल में बातचीत होती थी, तो उस समय कपड़े भी उसे दिए गए थे। तो अभी आपका क्या चाहते हैं, अभी आप क्या है कहना चाह रहे हैं?
जिससे मालिक लोग जो बोल रहे हैं ना तो अगर मिल जाए तो अच्छा बात है।
हम्म। तो अभी आप ये नहीं किए हैं तो इसको आप क्या करेंगे? अब तो आवेदन भी नहीं दिए हैं आप, कंप्लेन कोई दर्ज ही नहीं करवाए थाना में।
तो लेके तो गए थे आदमी लिखवा के तब थाना वाला नहीं लिया कि मतलब इतना दिन हो गया, कम से कम इसको करवाना था, आवेदन देना था तो मतलब सात आठ साल के अंदर में देता तो काम हो जाता है, ऐसे बोला।
हम्म। हम्म। मुझे और एक चीज़ बताइए, कितने आपके परिवार में सदस्य हैं, कितने बाल बच्चे हैं?
दो लड़का है और अभी तो अनिमा को मिला के तीन है।
हम्म। तीन है।
हाँ।
तो परिवार कैसे चल रहा है, क्या काम करते हैं आप?
क्या करेंगे, एक दूसरे का मजदूरी करते हैं।
मजदूरी करते हैं।
हाँ।
तो मलिका कब गई दिल्ली और वो किसके थ्रू गई?
वही लेके गया था।
फुआ ही?
तो वही के साथ गया था।
फुआ भी वो एक ही साथ में?
नहीं, बाद में।
बाद में? बाद में।
हाँ।
तो इसमें एक चीज़ समझ नहीं आया कि जब वहाँ पे पढ़ाई नहीं करवा रही है, वो काम पे लगवा दी है, तो फिर इसको छोटी बहन को फिर क्या कह के लेकर गई थी?
वो तो काम में करने को अच्छा हाँ क्या कि हम मतलब बुखार थे ना बहुत दिन, चल हाँ चलने फिरने नहीं सकते थे।
काम के लिए के लिए तो काम करने गई है। हम्म।
मतलब बिस्तर में कम से कम छः सात महीने मतलब महीना थे ना, तब बस उस समय समस्या थोड़ा डमाडोल हो गया था, वही समय गया वो।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो इसका तो सारा कुछ आधार कार्ड है, डॉक्यूमेंट है और पैसा वैसा सब कुछ आ रहा है, आना जाना कर रही है दिल्ली से।
सब है हाँ सब हाँ सब बराबर, दोनों बना बराबर आना जाना कर रहे हैं।
दोनों बहन मतलब?
एक तो छोटी है प्रियंका।
अच्छा, वो भी है, मतलब दोनों साथ में ही अभी?
हाँ। हाँ साथ में है। वो लोग दोनों बराबर साल में एक बार आता है दिसंबर का महीना में।
अच्छा, कौन? अच्छा, तो लेकिन फुआ के साथ उन लोग का बातचीत अभी हो रहा है या नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं होता है वो लोग का।
वो लोग का हो ही नहीं रहा है।
हाँ वो लोग भी बात करते हैं तो ये लड़ाई शुरू होता है वो लोग का।
लेकिन जनरली जो भी लेकर जाता है उसका कमीशन जो है ना, जो लेकर जाता है उसको मिलता है। इसके बारे में कुछ वैसा बता रही थी बेटी क्या कि कुछ मेरे कमीशन खा गया या फिर कम, कम पैसे मिलते हैं, ऐसा कुछ?
नहीं, वो सब नहीं बोला। लोग अपने से जाता है, अपने काम करता है, कोई मीडिया से नहीं लगता है।
मीडिएटर का कोई काम नहीं है, आप कहीं पे भी अपने से ही जाती है, काम करती है।
हाँ नहीं। हाँ अपने से हाँ।
ठीक है, तो इस तरीके से जो है पूरा मामला है। तो दीदी कब गई, कैसे क्या हुआ, कुछ जानकारी?
नहीं हमको जब तो मैं बहुत छोटा था।
बहुत छोटा था।
हाँ।
तो आपके हिसाब से क्या कारण रहा कि ऐसे जाना पड़ रहा सबको एक तरह से दिल्ली काम करने?
नहीं वो तो मैं भी था वहाँ पे।
दिल्ली में आप भी थे?
पढ़ाई करता था ट्वेल्थ दे के आया हूँ इस बार।
दिल्ली से?
हाँ ग्रेटर नोएडा।
रिटर्न मतलब दी, दीदी लोग ही पढ़ा रही थी।
हम्म, साथ में रहते थे हम तीनों।
अच्छा अच्छा अच्छा, तीनों साथ में रहते थे, पिताजी भी थे?
हम्म, जो नहीं पहले रहते थे फिर आए।
अच्छा, जो दो आगे प्रियंका है, एक मल्लिका है और एक आप, तीनों मतलब रहते थे एक साथ में।
हम्म,
तो जब दिल्ली में थे तो आपने खोजबीन की क्या क्या कोशिश की है अभी तक?
तो मुझे तो पता भी नहीं था कैसे दिखते कैसे नहीं।
पता भी नहीं था।
ना।
अच्छा, तो क्या
दीदी बोल रही थी ये केस दर्ज कर दो रिपोर्ट लिखवा दो थाना में।
हम्म,
तो मेरे पापा अकेले थे तो वो नहीं हो पाया।
अच्छा, मतलब गांव में बस पापा और मम्मी थे और बाकी सब लोग बाहर में ना।
हम्म हम्म।
तो अभी क्या चाह रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं?
नहीं वही ला देगी तो ठीक है।
क्योंकि आपकी तो फुआ ही है।
हम्म हम्म कुछ कुछ करो।
हाँ, कभी आप बात किए फुआ से, कभी देखे हैं?
फुआ को देखे बात नहीं किया कभी।
बात नहीं। और पिताजी बता रहे थे कि लड़ाई झगड़ा भी हो जाता है।
लड़ाई झगड़ा तो जब आती है तब करती है।
खुद से करती है?
ना जैसे कि हम पूछते हैं ना मेरी दीदी कहाँ है जैसे मेरी बड़ी दीदी है एक प्रियंका नाम का वो पूछते हैं कि मेरी दीदी कहाँ है कब आ, कब आएगी कब लाएँगे फिर चिल्लाने शुरू कर देती हूँ मेरी मेरी दीदी को जैसे कि अनिमा जो है ना तेरा पापा खुद छोड़ने गया था दिल्ली मैं लेके नहीं गई हूँ ऐसे ऐसे बोलती है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म, क्या क्या बोलती है? हाँ। अच्छा,
और ज़्यादा कुछ बोल देते हैं तो बोलती है कि पहले घर था ना पीछे हमारा उसको बोलती है कि नहीं घर खाली कर दो भागो यहाँ से ये मेरा ज़मीन है ऐसे वैसे।
हाँ, कैसे उसका ज़मीन हो जाएगा पिताजी? अच्छा, तो इसी वजह से आप लोग वह घर को भी ये कर दिया ना?
वो तो धसा दिया।
बस। ओके।